अब शाने अली तो हम जितनी बयान करें उतरी कम हैं, किस की संदागर बयान करें, अगर हम देख लें, कि तमाम सहाबा जो हैं मुतबर हैं, वेकि उन सहाबाओं के अंदर अली का मकाम क्या हैं? कि मुतबर हैं कब होते हैं हमारे कहने से नहीं, तुम्हारे कहने से नहीं, जब उनको अल्ला उसका रसूल बेहतर कहें, साही बात है। हमारे कहने सो जाएंगे कि ये मुतबर है ये कमतर है नहीं होंगे अल्ला उसका रसूल कहें कि ये मुतबर है तब तो हम भी कहें यहां बहतर है वो वो मुतबर है वो तब कहेंगे जब अल्ला उसका रसूल कहें और जिसको अल्ला उसकी रसूल ने सरफ दे दी कि ये सबसे बहतर है वो ही बहतर है और को बहतर हो नहीं सकता अब बहतरी के लिए कि तमाम सहाबाओं में मुतबर कौन है कौन से सहाबी है तब हम एक मिक्स मैच करेंगे हम लोग इस तरी की बगुफतवू करेंगे जिससे ये चल जाए कि बहुत कौन मुतबर है तो सबसे पहले क्या अली के सिवा किसी की कावे में विलादत हुई है क्या किसी की नहीं हुई है तो सब जानते हैं कि एक ही है कावे में जिनकी विलादत हुई है क्या वजाव है इसकी पहली बात तो यह किसी की हुई नहीं और अगर मु क्यों हुई है ना होने की वज़ा क्या है तो दुनिया जहान जान ले ठीकि आशिकों के दिल का काबा लिये है तो सबसे पहला कि किसी की व्लादर आज तक भी कावे में नहीं पिर अब ये मरतबह किसी को हासी लेकि अब भी देख लो आप तौलिद हुए आपकी व्लादत हुई तो सरकार दौालम सलसलम की आगोश्न सबसे पहले आए है किसी के पास ये मकाम नहीं सबसे पहला दिदार दुनिया में किसी का किया तो वो नूर पास सलसलम के चेरे मुबारक का किया सबसे पहले आख खुली तो है किसी के पास मकाम है को इनके बरावर है किया नहीं है अब यहाँ पर हमने देखा कि मुला लिक काइनात ने आखे खुली पैदा हुए है पहली जो छबी देखी पहली सुरद देखी वो हम सब के आखा मुला सलसलम की देखी उसके बाद तीन दीन तक आपने दूद नहीं पिया आप भूके रहे जब तीन दीन तक आपने कुछ नहीं पिया दूद नहीं पिया तो सरकार रिद्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार सबसे पाहिली गिजा किसी की नूरे पार सुसलम के गुर्वार के लुआ बेदाहन की है तो बताओ एक जी बताओ पाहिली गिजा क्या है लुआ बेदाहन मौला लिकाहिरात ने नभी के जबान को चूसा और अकाबिहिन फर्माते हैं कि जब अली ने उस जबान को चूसा तो उस लुआब दहन की बरकत से तमाम उनुम जो नभी के इलम है वो तमाम के तराव उनुम जो है उसी वक्त अली में आ रहे इसी लिए सरकासलूं क्या भरमया कि जो मरतबा जो मकाम मुसा के लिए हरुम का है वही मरतबा मेरे लिए अली तेरा है अब हमने देखा ये विलादत हुई है उसी मौका पर तीन चीज़ काबे में विलादत पहला दिदार नभी का दिदार पहली गिदार नभी का भूवदा है है किसी के पास है किसी मरतबा नहीं है जो मरतबा मेरे लिए का है ना है ना कभी कितीका होगा ये मत्तब अब आपको कहा जाता है मुला लिक टाइनात को करम अल्ला वजहुल करीम ये मर्दवा भी किसी के पास नहीं है ये लकब किसी के पास नहीं है क्यों नहीं है क्या मतलब इसका जितने सहाबी है वो सहाबी बनने से पहले किसी ना किसी मज़द को मानने वाले थे वो बुद्परस्ट थे वो मुर्तियों की पुजा करते थे वो मुश्रिक थे, वो काफिर थे लेकिन मेरे हली को यह नहीं कर सकते कि वो काफिर थे वो किसी बुद्द की पुजा करते थे वो किसी और दियुके बांदेवाजय तो नहीं कह सकते बाकी तमान सहभीयों कह सकते हैं तुम कि वो मुर्तब थे वो मुर्ती की बिजा करते थे इमाल लाने से पहले लेकिन अली जो थे उन्होंने कभी खुदा के थिवा किसी को वाहिद माना ही नहीं किसी की अबायत की ही नहीं है। इसलिए उनके नाम क्या है क्या लगता है। करम अल्ला वजहुन करीम। उन पे रब का इतना बड़ा करम रहसान है कि उनसे कभी भी बुद्परफ्टी नहीं हुए। उन्होंने अपना सर कभी बुदों के सामने नहीं जुखाया। तो ये मरतबा अली की सीवा किसी के पास किसी साभी के पास नहीं है। अब आप देख रहे हो ना कि अली की शान क्या है। तो तमाम साभी एक बराबर। लेकि अली एक बराबर नहीं। तो अली का मकाम समझा रहे हैं कि अली का मकाम क्या है अज अली के नाम से दिल जो हमारे जड़कते हैं नाम आने से जोश आता है क्यों आता है और किसी नाम से क्यों नहीं आता है उस बात में ही उस नाम में वह बात है उस नाम में ही वह बात है कि हर बात का है जी बात है वह अल और आगे बढ़े, यानि यहां तो समझ में आगया कि अभी करम अल्लाव जोर करीम क्यों कहते हैं, अब हम आगे भी किया है, तो सबसे कम उमर में इमान लाने वाले, तो कि आप जब की विलादत हुई, तब सरकार सुलम की उमर तीस वरस की थी, और जब सरकार सुलम में और सबसे ज़ारा वक्त, सरकार सुलम साथ रहने वाले भी वही है, उन्छा नभक कोई नहीं रहा है, अब एक सवार जो है, वो उन लोगों से जो बच्चीयों के बाद बेटियों के बाद बाद है, जिनकी बेटियां शादी के उमर की हैं, उनसे सवाल है, अगर वो लोगो जब अपनी बेटी के लिए शोहर तलाश करने जाएंगे तो कहा तलाश करेंगे। बैतर से बैतर लोगों में या कमतर से कमतर क्या तलाश करोगे। सवाल किस्से है बेटियों के बाप से यह वो बेटी है जो अभी शादी की उमर हो गई है जिनकी। तो जब वो तलाश करेंगे तो लोगों में सबसे बैतर तलाश करेंगे। कमतर तलाश नहीं करेंगे। सही है करते हैं अब यह सोचो कि तमाम सहभा एक बराबर लेकिन अली एक बराबर नहीं। क्यों तमाम सहभा के अंदर सरकारे को अलम सलस्तों को जब अपनी लगते जिगर का रिष्टा करना था अपनी जिगर का तुपला देना था तो सबसे बैतर किसको जाना किसको समझा। अरे बरी बोलो किस को खंगा। अली को खंगा। अली को माना मस्टिधा%, सबसे बैतर किसको जाना। अली को जाना। अब यह वही समझा कि जिनकी बैटिया है। और वह अपनी बैटी से बहुत महब्वत करते हैं। तो जब वो उसके लिए शोहर तलाश करेंगे तो वो बहतर से बहतर तलाश करेंगे वो यही तलाश सोचेंगे कि जितनी मैं मुहबत करता हूँ उससे वो भी उतनी करे मुहनि हम उससे बहतर करे। मुझसे ज्यादा करे। जितना माहें ख़ाशा रखता हूं। उससे ज्यादा करे। जितनी मं जिम्हेतर जिगता हूं। उससे ज्यादा करे। तो सरकार चुई ओयलाभा साथ यावग्हुण को बहतर लगा। तो क्या वो तमाम सभी के बराबर है सब एक बराबर है नहीं है न तो क्या वो मतब्ता किसी और के पास है नहीं है अब कुछ बात इसी भी है जो बेटीओं के लिए बच्चीयों के लिए जो मा बहने पीछे बैटी है हमरे एँगे उनके लिए उनको सरकार दो आलम से लिए की जात मुबारक पे कुर्बान जाना जाना जब लोग अपनी बेटियों को जमीनों में जिन्दा दफना देते थे कुवे में धकेल देते थे इस वज़ा थे कि और बेटिया हो गई है और बेटी जो हो कमा के नहीं देगी वो हमारे रिक्स मसे खाएगी उस डर थे उसको जब लोग अपनी बच्चीयों को जिन्दा जमीन में धर्गोर करते देते या कुवे में धकेल देते उस दौर में उस बेटी की इज़त आप उने करके दिखाया कौन से काल में जब लोग बच्चीयों को कुछ समझते ही नहीं थे तो आप यह सोचो कि आज बेटियों को इज़त मिल रही है तो सबसे पहले वो इज़त देगा किसने शुरू किया वो सुनक किसकी है बेटियों को मतला किसने दि उस दौर में जब बेटियों को लोग जिन्दा दपनाते थे बहुत यहां से सुनब खासकर मेरी माँ बहने है कि जो बात कही जा रही है ना वो आम बात नहीं है वो समझ नहीं पाते है इसको और वो खुद भी हो चीज करते है गल्ती कि बेटी हो जाती है तो आज भी वो द भी करती है वो भी बेटी ही है उसके बाहुँ चीज को भी करती है वो समझती है कि बेटा होगा कोही नसर चलेगी है बेटा होगा तब ही नसर चलेगी सोचती है अजा कुछी नहीं है अरे देखना है तो संकाश्म को देखो बेटी से नसर चल रही है बेटी से बेटा नहीं एपनगे आपन की अपने को समय से कहता है विवी फातुम की जोहरा के मजए से लृइंची वालिव किष्ग्मनद नबी आ अब को सिद न ना राने तो ये दिल से रावो के निकाल दो कि सिर्फ और सिर्फ बेटे से नसर चलती है हम जिन नभी के मानने वाले हैं ना उनका खांदान बेटी से चलता है बरबर आगे नहीं है मेरी माँ मैंने समझे इस बात को ये ना समझे कि बेटा नहीं हो तो नसर खतम सरकार सर्ण के बेटा नहीं रहा तो बेटी से नसर आज तक चल रही है तो बेटी के मत बहुत समझो सरकार तो आजम सर्ण के उस दौर में जिस दौर में लोग बेटीं को जिन्दा दब्रत देते थे उस दौर में दिखाया कि बेटी से नसल चल सकती है बेटे की ज़रुद नहीं है अगर अल्ला तुम को बेटी नावाज है तो ये समझो कि अल्ला ते मुस्कों रहन किया है उस दायर में सरकार दौर्ण सक्षाव सब्सक्राइब करते थे अब हम सुनने में ठ्था हैं कि रखनाते होंगे लगिए अदिस हो मैं अदिस पढ़ते हैं ना तो रोपरते हैं वो हम खुद भी जो है अभी अदिस बाता में कुशिश नहीं करते हैं कि अगर बराया तो हासु निकल नहीं है। ऐसे पीसरी की भी है। क्योंकि सहाबा कराम सर्कार की बारगा में आजी होते हैं। और जब वो इमान नहीं लाए थे। उस वक्त के किये वे गुना जो है वो गुराते थे वो। वो कहते हैं कि हम आइसे गुना किये हैं। तो हमारा से पूर्णक क्या होगा। क्या हम बच दी जाएंगे। तो सर्दाव सर्लम उनसे पूछते क्या गुना किया था। क्या गलती की थी। तो एक ने कहा, क्यों मेरे एक बेटी थी। से मेरे कदमों से लिपढ जाती। मुझसे बहुत मौपकर करती थी। एक दिन जब मैं गआया, तो वो मुझको देखकर ऐसे इसे आई कूसे बिदाए। और दोड़ते दोड़ते आई अबू कहते कहते मेरे कद्बू से लिपड़ गई, मैंने उसका हाथ थामा और उसको लेकर चला पुवे की तरफ और मैंने अपने हाथों से उसको पुवे में फेक दिया। जब वो गिरी तो उसके आखरी अलपास थे, अबू जान। जब अब समझ सकते हो कि कैसा मामला होगा। परे किन लिए कहाा, कि मेरे आज़ दुस्री बेटी पड़ढ़ा हो गई तो मैंने उसके ले क्या किया? मैंने समीन में खटाख ख़ूगा, और उसको दफनाया उसरे मेरे उल्ली पकड़ी हुी थी और उसके अधिक पड़ी नहीं थी जब तक कि उसकी जान ना चलिक गई ये सुनकर फरकायत और अधिक से आसुजारी रहते थे और इतने आसुजारी करते थे कि उनकी दारी भारत भी गीरी हो जाती थी लेकिन रोते हैं तक हम ने फरमाया कि जो भी तुमने किया उस वक्त अल्ला तुमको बश्च देगा तक तुम्हारे किये वे गुना अल्ला बश्च देगा लेकिन सोचो कि वह ऐसा अलम था वैसे वक्त में हमारे हांका क्या मकाम है उन्होंने बेटी के ऐसा मकाम दिया कि है आएसा सिद्धी कारे तरह फरमाती है कि जब बीबी पातम तुम्हारा सलाम अल्लाए हम सब किया मां जब वह कशिप फरमाती ही हमारे घर तो सरकार्द वालम स सबस्केर खरे हो जाते है अ कौंग से दौर ने जिंदा मायं रहे हैं उस दौर में अपने बेटी के के अजब उम्हें खरे हो जाते हैं नभी की जगह है, वह नभी के रावा कोई भी बढ़ सकता, उस जगह को अपनी बेटी को बिढ़ाते, उसको वो मर्तबा देते, तो वो सरकाइब गालम जिसनों ने फरमाया के फात्मा मेरे जिगर का तुक्रा है, फात्मा मेरे जिगर का तुक्रा है, जिसने उससे महबब की, तो बेटी के लिए जो का प्राम इस दख मिली है आज वो सरकारे के आलम सरस्टलों के सख्का अधराद है उनके नालेए पाक सख्का है कि आज इसलाम में बेटी वैसका मरतबा है लेकिन फिर भी आज कुछ कम जहन लोग जो है अभी भी बेटी के पैदा होने पर नापुछ होते हैं लेकिन बेटी बाप के लिए रहमत है वो जहमत नहीं है उससे मौबबत करो तो वो मकाम औरतों को किसे मिला सर्काद वालम से तो बच्चियां हमेशा इसको याद रखे हैं कि आज हमारी जो इज़त और तौकिर है वो हमारे नभी के लिए तब यहाँ पर उस पात्मा के लिए कि किसको चुन है अको रिवायद है कि अनी मुवायख रुट्ग है मुताबर है नहीं है लेकिन गुजल कि भी हो सकती है लोग उसको पार भी शक्ते है इसलिए उसको बायन नहीं किया था लेकिन वह भी काफी है कि निकार तो हो गया है तो तो सरकाशनम पुर्माया कि जिब्रिलमी आये थे किया है कि है साथ बिन अभी वक्कास तरह रिवायत है कि सकार ने फर्माया कि जिब्र भी आयत है और उन्हों ने अर्शिया कि अल्ला ने खुब फर्माया है कि फात्मा का मिता अलीश दिखाए अब ये रिवायद जहीर या बुजूर्ग हम को नहीं पता लेकिन फिर भी हमें लिलू मानेंगे क्या गार मिका हुआ है तो अल्ला की मज़िदी के लिए लगते जिगर के लिए जिससे वो बहुत मुहपक करते हैं जिसका बड़ा अदब करते हैं उसकी इज़त करते हैं उस बेटी के लिए सबसे बहतर कौन लगा शौहर तो अली है अब यह मकाम तो हुआ साबाओं में अंकरिया बश्टर दिए तो साब एक बराबर लेगा अली उसमें तब से बैतर क्योंकि वो सिब साभी नहीं वह अहले बाद भी वह दामाद प्यांबर भी वह इमाम हसान हुसायन के वालिद भी है तो यह मकाम किसी और के पास नहीं है कि और बहुत सारी बाते हैं अ है संग्या ने फर्मया कि सब्की ऑलाद उन्की पुष्ट में मेरी ऑलाद अली के पुष्ट में है इस ब्राइद भुगारी श्रीट की अधीशा को है हादर वर सिद्धी करते हैं रहा है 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 उनको मैं आगोष में लिया और कहा कि तुम नभी की मेरे नभी के अउलाद हो अली की नहीं तो अली जो है वो देख के नुस्छा रहे तो अच्छा है कि यह अवलाद जो है बले ही मेरी कुछ से है, मैं कि वो नभी की अवलाद है। यह मकाम किसी और की अवलाद को भी मुश्मेश्टत है। यह अली की अवलाद को भी मुश्मेश्टत है। क्या किसी को मुश्मेश्टत है। यह मकामुश्टत है। झाल